कभी सोचा है आपने कि कैसे होते होंगे वो कल के दिन जब mobile phones नहीं हुआ करते थे? याद करो वो शाम का सुनहरा पल जब बचपन में आप अपने छोटे दोस्तों के साथ खेला करते थे। ये तस्वीरें आपको पुरानी दुनिया के बारे में कुछ बताना चाहती है। बस एंड तक देखना इस video को। असली जिंदगी क्या होती है, असली जिंदगी किसे कहते हैं, आज ही आपको पता चलने वाली है। और साथ ही साथ ये भी कि आज आपके पास समय क्यों नहीं है। आज से लगभग 550 साल पहले इस दुनिया में समय देखने का कोई घड़ी भी नहीं हुआ करता था, लेकिन समय तो तब भी चलता था और उस वक्त लोग सूर्य की रोशनी से समय का अंदाजा लगाते थे। लेकिन साल 1577 में स्विट्जरलैंड के जोस बर्गी ने घड़ी के मिनट वाले सुई का आविष्कार अपने एक खगोल शास्त्र मित्र के लिए किया। लेकिन उनसे पहले जर्मनी के पीटर हालेन ने एक ऐसी घड़ी बना ली थी जिसे कहीं भी लेकर जा सकते थे। अब लोगों के पास एक ऐसी घड़ी थी जिसे वो कहीं भी लेकर जा सकते थे और काम करते वक्त भी समय देख सकते थे। और 1650 तक लोग घड़ी को अपने पॉकेट में रख कर घूमते थे। इन लोगों के पास भी दिन में 24 घंटे ही होते थे, लेकिन ये सिर्फ अपने काम से मतलब रखते थे, अपने काम पर फोकस करते थे और किसी भी काम को जल्दी करते थे, क्योंकि उस वक्त इनके पास इंटरटेनमेंट के लिए कोई टेक्नोलॉजी नहीं थी, टाइम पास करने के लिए कोई बहाना नहीं था। ये ज्यादा खुश रहते थे, अपनी फैमिली के साथ ज्यादा टाइम बिताते थे और अपने काम को बिना किसी टेंशन के खुलकर करते थे, क्योंकि उनके पास काम के अलावा दूसरा कोई ऑप्शन ही नहीं था। लोगों ने पॉकेट वॉच को हैंड वॉच में बदल दिया, तभी इनकी जिंदगी में कुछ ज्यादा बदलाव नहीं आया। ये अब भी खुश थे और अपनी डेली लाइफ को अच्छे से जी रहे थे। लेकिन वो दिन भी दूर नहीं था जब लोग अपना दुख, अपना सुख और अपना दर्द अपने दूर किसी रिश्तेदार को सुना पाते। घड़ी के आविष्कार के तुरंत बाद ही अलेक्जेंडर ग्राहम बेल ने एक टेलीफोन का आविष्कार किया जो लोगों के लिए वरदान साबित हुआ। अब लोग दूर होकर भी एक दूसरे से जुड़ गए थे, क्योंकि लोग अब टेलीफोन के जरिए अपने दूर रिश्तेदार से बात कर सकते थे, जो अब से पहले सिर्फ एक कल्पना था। इससे उनकी लाइफ में सिर्फ माइनर से बदलाव आई। अब लोग अपने खाली टाइम में अपने दोस्त यार और रिश्तेदार से बातें करने चले जाते थे। इससे उनकी लाइफ में सिर्फ थोड़ा सा समय का बदलाव आया, लेकिन फिर भी वो खुश थे। वो ज्यादा बातें नहीं कर सकते थे क्योंकि उस वक्त बात करने के पैसे लगते थे। टेलीफोन के जमाने में एक स्टूडियो हुआ करता था जहाँ लोग पैसे देकर बातें किया करते थे, और वो भी सिर्फ कुछ मिनटों के लिए। इंसानों में शुरू से ही बदलाव करने का कीड़ा पलता है। ये हर चीज में कुछ न कुछ अपग्रेड करते ही रहते हैं। टेलीफोन के आने के कुछ समय बाद ही साल उन्नीस सौ उनहत्तर में टिम बर्नर्स ली ने इंटरनेट बना दिया। इंटरनेट को बनाने का पर्पस मल्टी कंप्यूटर को एक नेटवर्क से जोड़ना था। उसके बाद मोटोरोला ने भी 3 अप्रैल उन्नीस सौ तिहत्तर को दुनिया का सबसे पहला सेलुलर फोन डायनाटेक 8000 लॉन्च किया। और रही बात स्मार्टफोन की, तो आईबीएम यानी इंटरनेशनल बिजनेस मशीन ने 16 अगस्त उन्नीस सौ चौरानवे को एक स्मार्टफोन लॉन्च की थी जिसका नाम आईबीएम साइमन था। ये दुनिया का पहला टच स्क्रीन फोन था। आज आपको मार्केट में हर ब्रांड की फोन मिल जाएंगे, लेकिन सबसे पहले स्मार्टफोन आईबीएम ने ही बनाई थी। और इसी तरह लोग टेक्नोलॉजी को इम्प्रूव करते गए और आज टेक्नोलॉजी इतनी एडवांस हो गई है कि आपको दुनिया से जुड़ने के लिए सिर्फ अपने फोन का इंटरनेट ही ऑन करना है। इंटरनेट ने हमारी लाइफ को आसान तो बना दिया है। आज आप कुछ भी घर बैठे ऑर्डर कर सकते हो, चाहे वो बात किसी शॉपिंग की हो या खाने की। लेकिन एक बात कभी नहीं भूलना कि वो हीरा किसी काम का नहीं होता जिसमें उसकी चमक ही ना हो। इंटरनेट से भी पहले एक सितंबर उन्नीस सौ अट्ठाईस को टेलीविजन टीवी आया था। तब उस वक्त हमारी नानी दादी और घर के सभी लोग टीवी देखा करते थे और घर के छोटे बच्चे नानी दादी की कहानियां सुना करते थे। लेकिन आज आपको वैसी कोई भी कहानियां किसी से सुनने को नहीं मिलेगी। उस वक्त एक अलग ही चहल पहल होती थी हमारे घर में और सोसाइटी में। अगर आज आप अपने घर में या फिर सोसाइटी में भी जाकर देखते हो तो आपको हर लोग अपने आप में ही बिजी मिलेंगे। किसी का ध्यान फोन पर है, नानी दादी का उनका फेवरेट टीवी सीरियल छूट रहा है, बड़े भाई का जोमेटो से पिज्जा नहीं आया, वगैरह वगैरह। कहते हैं समय के साथ समय के हिसाब से खुद को बदल लेना ही इंसान का बेसिक नेचर है, लेकिन खुद को इतना भी मत बदल लो कि तुम खुद के पास होकर भी खुद के पास ना रहो। और आजकल यही हो रहा है, लोग खुद से ज्यादा दूसरों के बारे में सोचते हैं, दूसरों का परवाह करते हैं। ये जनरेशन तो भूल ही गया है कि लाइफ नाम की कोई चीज भी होती है। जब mobile phones बंद थे तो लोग आजाद थे, लेकिन जब mobile phones आजाद हुए तो ये लोग ही मोबाइल से बंद गए। एक बात बताना, ये शूज तो पहनने के लिए बनाया गया था ना? आप बोलोगे शूज तो पहनने के लिए ही बनाया गया था, लेकिन क्या आप इसे अपने सर पर रख सकते हो? आप बोलोगे जूते सर पर कौन रखता है, लेकिन ये mobile phones भी तो किसी जरूरत को पूरा करने के लिए बनाया गया था ना, तो इसके मामले में आप ऐसा क्यों हो? वो क्योंकि ये इंटरेस्टिंग है, ये यूजफुल है, ये हमारी सेल्फी खींच सकता है। आप बस एक वहम में जी रहे हो। ये चीजें आपको रियलिटी में दो सेकंड के प्लेजर के अलावा और कुछ नहीं दे सकती। ये बस एक टूल है और आपको इसे एक टूल की तरह यूज करना चाहिए अपनी जिंदगी को बेहतर बनाने के लिए। ये जिंदगी क्या जिंदगी है, असली जिंदगी तो हमारे दादा परदादा ने जी। हमारे दादा परदादा वो आखिरी पीढ़ी रह गए हैं जिन्होंने अपनी जिंदगी को खुल कर जी। ये मॉडर्न दुनिया तो बस एक मोह माया है। एंड में मैं आपसे यही कहना चाहूंगा कि मैं या दुनिया का कोई भी motivational स्पीकर आपको सिर्फ एडवाइस ही दे सकता है, आपको रास्ता दिखा सकता है और आपकी टूटी हुई उम्मीदों को जगा सकता है। कोई भी आपका हाथ पकड़कर आपको ऊंचाइयों पर नहीं पहुंचाएगा, लेकिन आप ही हो सिर्फ जो खुद को बदल सकते हो। अगर आप सोचते हो कि मैं कर सकता हूँ तो आप जरूर कर सकते हो। अगर मेरी बातों का आप पर प्रभाव पड़ा हो और आप खुद को बदलने के लिए कमिटेड हो तो comment में I am ready जरूर लिखना। और अगर आप ही सुबह लेट उठते हो तो स्क्रीन पर जो video है उस पर क्लिक करें। मिलते हैं नेक्स्ट video में, तब तक के लिए कीप इम्प्रूविंग।